हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं always new movie updates. Bigg Boss 14 Bigg Boss 14 में अली गोनी ने एक अपना बहुत बड़ा ग्रुप बना लिया है। इतना बड़ा ग्रुप है कि नागिन उसमें शामिल हो चुकी है। नागिन मतलब कि जासमीन। इतना बड़ा ग्रुप कि एक तरफ हम कह सकते हैं दो लोग बचे हैं सिर्फ, जहाँ पे हैं खुद रुबीना और अभिनव। उनके साथ ज्वाइन किया है हाल ही में Eijaz khan ने। Eijaz khan बहुत स्मार्ट है, मैं आपको पहले से ही कहता रहा हूँ, Eijaz khan बहुत स्मार्ट है। बस उनको अपनी हरकतों में ध्यान रखना होगा कि लड़कियों के ऊपर ना चढ़े, गुस्से में कुछ ज़्यादा ना बोले, गुस्से में फिजिकल ना हो, ये सब बातें। अदरवाइज़ वो बहुत अच्छा खेल रहे हैं। अब नागिन ने तो डसा और नागिन को नागिन को लगा कि अभिनव अकेले बचेंगे और अभिनव के साथ साथ जो है रुबीना बचेगी और इन दोनों को कौन कैप्टन बनाएगा। लेकिन यहाँ पे जब रुबीना के सपोर्ट में कुछ लोग आए, बहुत नहीं आए, कुछ लोग आए, जिसमें से दो ही हम कह सकते हैं मेनली, एक एजाज़ थे और दूसरा हम कहें कि एजाज़ की भी फाइट चली है कविता के साथ, हो सकता है उसकी वजह से वो उनकी टीम में आगे हो, रुबीना की टीम में, क्योंकि कविता जो है राहुल की टीम में है, तो ये भी हो सकता है। और फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पे निकी भी राहुल की टीम में है, उनका बहुत बड़ा ग्रुप बन चुका है, निखिल भी राहुल टीम राहुल की टीम में है, तो यहाँ पे कोई बचा ही नहीं है रुबीना के पास। लेकिन हमें देखने को मिला कि जैसे ही एजाज़ आते हैं और जैसे ही पवित्रा आती है तो कहीं ना कहीं ग्रुप ठीक ठाक लगता है, स्ट्रांग हो जाता है ग्रुप और टास्क में देखने में भी मज़ा आता है और फैंस भी कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, राहुल का ग्रुप बड़ा ज़रूर है लेकिन फैंस का फुल सपोर्ट मिल रहा है रुबीना को और एजाज़ को। फैंस यहाँ तक कह रहे हैं कि रुबीना के बाद अब हम जिसको सपोर्ट करेंगे ना नॉमिनेशन से बचाने के लिए, वो होंगे Eijaz khan. तो यहाँ पे बहुत अच्छा मूव एजाज़ ने खेला है, स्मार्ट मूव खेला है कि अपना उस साइड जाओ जहाँ पे गेम अच्छी खेली जा रही हो, जहाँ पे फेयर गेम खेली जा रही हो। नहीं तो दूसरे ग्रुप में तो आप कह सकते हैं कि बहुत लोग हो चुके हैं, अली गोनी है, राहुल है, निकी है, कविता है, फिर हम बात करें तो खुद अली गोनी है, खुद नागिन जासमीन है, तो आठ से नौ बंदे वहाँ पे इकट्ठे हो चुके हैं। वेल इसका फ़ायदा कहीं ना कहीं मिलेगा उन्हें, लेकिन फैंस जो है वो कहीं ना कहीं नागिन को हेट कर रहे हैं, अब एजाज़ को पसंद कर रहे हैं और रुबीना को पसंद कर रहे हैं। और जैसे मैंने कहा, फैंस तो यहाँ तक कह रहे हैं कि अब हम किसी को सपोर्ट करेंगे रुबीना के बाद तो वो होने वाले हैं Eijaz khan.